Jai Hind Dosto, कैसे हैं आप सब? I am ex serviceman and I am a lawyer. Friends, being a retired army person cum lawyer, I am happy to assist you in a legal matter. Therefore you can approach me for a legal advice. और इसके लिए आप मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा आज के वीडियो सेगमेंट की, जिसमें मैं आपके लिए लेके आया हूं एक अवेयरनेस भरा पत्र। दोस्तों, एक्स सर्विसमैन के लिए बेस्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो है वो एक गैस एजेंसी भी हो सकती है। सैनिक गैस एजेंसी कैसे ले सकते हैं? भूतपूर्व सैनिक, widows, disable ex serviceman, paramilitary forces, serviceman, freedom fighters के लिए स्पेशल कंसेशन इसमें दिया जाता है। Allotment of regular LPG distributorship की यदि हम बात करें तो आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और बहुत ही अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी ये हो सकता है एक एलपीजी गैस का वितरक बनना। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि गैस एजेंसी कैसे ले सकते हैं, how to take LPG gas agency and LPG gas agency के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं एंड गैस एजेंसी लेने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, गैस एजेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, how to apply online for LPG gas agency and gas agency के बिजनेस में प्रॉफिट और मार्जिन कितना होता है इसकी भी बात करूंगा। प्रॉफिट मार्जिन एलपीजी गैस क्या है वो बहुत ज़रूरी है। इससे पहले कि मैं अपना वीडियो शुरू करूं, मैं बताना चाहूँगा अबाउट गैस एजेंसीज। अब मैं बात करूंगा एलपीजी गैस के बारे में। दोस्तों, भारत में एलपीजी गैस की बहुत डिमांड है और दिन पर दिन इसकी डिमांड बढ़ती ही जा रही है। दोस्तों, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जैसा कि आप जानते हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना ये है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी किया गया था और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक एलपीजी गैस कनेक्शन पहुंचाने का कार्य किया गया था। दोस्तों, गैस कंपनीज़ की बात करें तो भारत में मुख्यतः तीन गैस कंपनी हैं। आप देख सकते हैं ये तीन गैस कंपनी मुख्यतः हैं, इंडेन, एचपी, Bharat Gas. दोस्तों, इन कंपनीज़ के देश भर में लाखों डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं तथा समय-समय पर डीलरशिप देने के लिए न्यूज़पेपर या अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एडवर्टाइजमेंट भी ये कंपनियां देती रहती हैं। दोस्तों, भारत में गैस एजेंसी लेना बहुत आसान तो नहीं, क्योंकि यहाँ पर इसके लिए फाइनेंशियल स्ट्रांगनेस और जटिल प्रक्रिया को फेस करना होता है। दोस्तों, अच्छी इन्वेस्टमेंट और अच्छी प्लानिंग के साथ यदि आप इस बिज़नेस को करोगे तो आपको तरक्की देगा ये बिज़नेस। उसके लिए लोकेशन आइडेंटिफिकेशन करना और डिमांड सर्वे करना बहुत सारी ज़रूरी चीज़ें हैं, इसलिए वो सारी पूरी जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और यदि आप वो पूरी प्रक्रिया तरतीब वाइज करते हैं तो ये बिज़नेस आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं।
LPG Vitrak टाइप ऑफ गैस एजेंसीज की बात कर लेता हूँ आपसे कि गैस एजेंसीज कितने तरह की यहाँ पर अवेलेबल हैं इंडिया के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो टाइप ऑफ गैस एजेंसीज की यदि हम बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चार तरह के हैं। शहरी वितरक, एक म्यूनिसिपल एरिया में ये निहित होती है, ये सिटी, मेट्रो सिटी, टाउन्स और इन इस तरह की जगहों पर इसका जो है संचालन किया जाता है। दूसरी है रूरल वितरक, यानी कि रूरल डिस्ट्रीब्यूटर, जो कि शहर के होते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में भी सप्लाई ये करते हैं। और तीसरा है ग्रामीण क्षेत्रीय डिस्ट्रीब्यूटर। ग्रामीण क्षेत्रीय डिस्ट्रीब्यूटर जो होते हैं दोस्तों, वो विशेषतः गांवों में ही एलपीजी की सप्लाई करते हैं। और चौथा होता है दुर्गम क्षेत्र वितरक, एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर जो दुर्गम क्षेत्रों के लिए होते हैं। ये जो डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं ये पहाड़ी और जंगली क्षेत्र या आदिवासी क्षेत्र के लोगों को एलपीजी सप्लाई करने वाले डिस्ट्रीब्यूटर्स में काउंट किए जाते हैं। सेलिएंट फीचर्स क्या-क्या हैं इन कंपनीज के, तो all applicants meeting to eligibility criteria will qualify further selection process, transparent online process application and draw lots bids opening और different selection process for all types of LPG regular distributor. ठीक है, गवर्नमेंट एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर्स कंपनीज की बात करें तो आपको मैं पहले बता चुका हूँ, Inden Gas है, Bharat Gas है और HP Gas है, ये मुख्यतः हैं। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। गैस एजेंसीज के लिए आपकी जो पात्रता है या आपका जो मापदंड है वो क्या है, वो है सबसे पहले तो आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, और इंडियन सिटीज़न ऐसे होने चाहिए जो as per income tax rule के अंडर आप आते हों। And special leave for freedom fighter और विडो और डिपेंडेंट्स के लिए इसमें भी स्पेशल छूट रखी गई है। तो इंडियन सिटीज़न होते हुए उनको यहाँ पर काफ़ी रियायतें दी गई हैं। वो फ्रीडम फाइटर्स हैं, विडोज़ हैं, डिपेंडेंट्स। एज 21 ईयर्स से 60 ईयर्स होनी चाहिए, जिसका कि सर्टिफिकेट ये दिखाए हुए सर्टिफिकेटों में से कोई भी हो सकता है। Education qualification at least pass minimum tenth होना चाहिए। यदि आप टेंथ पास नहीं है और आप एक सर्विसमैन हैं तो फौज से जो आपको सर्टिफिकेट इश्यू हुए हैं एजुकेशन के वो भी यहाँ पे वैलिड करार दिए गए। लैंड एक्विजिशन फॉर सेल्फ और rent, determination of location identification और demand survey is a very essential to grow your business. Specification of size की बात करें तो एज पर योर रिक्वायरमेंट है, अदरवाइज 40 से 35 मीटर चौड़ा स्क्वायर के हिसाब से होना चाहिए। और ये प्लेस एक अच्छी जगह पे होना चाहिए। आप हायर कर सकते हैं रेंट पे भी, लीज पे भी, जो कि उन्नीस साल ग्यारह महीने तक का होना चाहिए।
और LPG Vitrak शॉप और स्टोर या गोदाम जो आपका है must be reachable to peoples and government vehicle for delivery of cylinders. Your store and shop must be in good and safe place, no risk place required if in case of fire और लीकिंग और मिसयूज। कि आपकी जगह ऐसी होनी चाहिए जहाँ पर यदि किसी तरह कोई दुर्घटना घटे तो दूसरों को नुकसान ना हो, कोई इन केस यदि कोई लीकिंग हो जाए, आग लग जाए, उस तरह की चीज़ों में भी आपकी सेफ्टी की आपकी ही जिम्मेवारी है। ऑफेंस रिकॉर्ड की बात करें तो इट्स ए वेरी एसेंशियल, आपका कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, पुलिस केस नहीं होना चाहिए। और applicant family members not in job of oil marketing company, और आपके परिवार का कोई भी सदस्य ऑयल मार्केटिंग कंपनी में जॉब करने वाला नहीं होना चाहिए। यदि होता है और आप इसको छुपाते हैं तो ये भी एक ऑफेंस में माना जाएगा। Fees for online registration fees अलग अलग रखी गई हैं दोस्तों। एलपीजी गैस एजेंसी फ़ीस जो कि नॉन रिफंडेबल होती हैं, जबकि आपको डीलरशिप मिल जाती है तब ये नॉन रिफंडेबल है। यानी कि fees for online registration non refundable whether you not selected for distributor of LPG will be refundable. ये आपकी जो फीस है रिफंडेबल नहीं है, यदि आप सेलेक्ट नहीं होते हैं तो रिफंडेबल है। अर्बन एरिया की दस हज़ार है जनरल कास्ट के लिए, फाइव ओबीसी, तीन S C S T. Freedom fighters, widow, disable, E S M dependent पर rules special concession oil company की तरफ से दिया जाता है। Rest all depends on company rules, सब कुछ कंपनी रूल्स के अकॉर्डिंग चलेगा, सब कुछ कंपनी रूल पर डिपेंड होता है। Fees will be paid during online application submitted by the applicant. ये फीस जब भी जमा हो जाएगी जब आप अपनी एप्लीकेशन जमा करोगे। रूरल की बात करें तो आठ हज़ार जनरल कास्ट के लिए, चार हज़ार ओबीसी, ढाई हज़ार S C S T caste के लिए, फ्रीडम फाइटर और उनके लिए स्पेशल कंसेशन दिया गया है as per the rule of company. Security deposit की बात है, जबकि आपका सिलेक्शन हो गया है तो आपको डॉक्यूमेंट के साथ सिक्योरिटी डिपॉजिट का दस परसेंट जमा करना होता है। यह सिक्योरिटी डिपॉजिट ब्याज रहित और नॉन रिफंडेबल होता है। शहर क्षेत्र में सिक्योरिटी डिपॉजिट पाँच लाख है, ग्रामीण क्षेत्र में चार लाख है। आपके लिए जो कि रिजर्व कैटेगरी में आते हैं उनके लिए अमाउंट तीन लाख तक हो सकता है या उससे कम या उससे ज़्यादा भी हो सकता है as per the rule of companies. दोस्तों एलओ मिलने पर आपको पूरा सिक्योरिटी डिपॉजिट करना होता है, यानी कि लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट जब आपको इशू होगा उसके बाद आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट पूरा करना पड़ेगा। यदि आपका पाँच लाख है और आपने दस परसेंट पचास हज़ार जमा कर रखा था, बाकी के साढ़े चार लाख भी आपको इसके साथ ही जमा करने होंगे। फाइनल वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स की, डीलरशिप की। After final submission of online application you have received a mail और कॉल। आपका जब एप्लीकेशन जमा हो जाएगा तो आपके पास एक कॉल या ईमेल आएगा और कंपनी जो है आपको वेरिफिकेशन के लिए कंपनी का कोई रिप्रेजेंटेटिव आएगा आपके पास, जो आपके डॉक्यूमेंट्स और आपकी स्टोर वगैरह की ऑन ग्राउंड वेरिफिकेशन करके जाएगा। After online applied for LPG Vitrak from all market company you have to provide all documents. जब आप पूरी तरह से ये सारी कार्रवाई कर दोगे तो आपको LPG Vitrak के बतौर ऑल मार्केटिंग कंपनीज को अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने होंगे। कंपनी रिप्रेजेंटेटिव आपको लेटर ऑफ इंडेंट इशू कर देगा और उसके बाद में आपके पास आपका licence of LPG Vitrak LO letter of appointment will be issued आपको मिल जाएगा। Eligibility certificate must for ex serviceman के बारे में बात की गई है। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं, विडो हैं, डिपेंडेंट हैं या सर्विसमैन हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, तो आपके लिए एक एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट ज़रूरी है जो कि आपके कोटे को रिजर्व करता है, प्रिजर्व करता है। उसका प्रोसीजर मैं एंड ऑफ द इस वीडियो बताऊंगा, वहां आप देख सकते हैं किस तरह आप एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट ले सकते हैं। Rest all procedure followed by the company, बाकी सारे प्रोसीजर कंपनी के अकॉर्डिंग होंगे। ऑप्शनली आपको एनओसी की ज़रूरत पड़ सकती है जो कि एसडीएम कोर्ट से बनेगी। My dear friends, at last I would like to conclude my video and wants to tell you important fact. मैं बताना चाहूँगा आपको, before to proceed this business you have to minimum 15 से 18 lakh rupees in your account. Required one store one shop as per safety parameter described in the info brochure of companies. Before final submission online application you have to go through deeply for check back, because after final submission not edit option available in the application. उसके बाद आप अपना नाम नूम कुछ भी चेंज नहीं कर पाओगे। स्कैन फोटोग्राफ सिग्नेचर आपके पास होने चाहिए ऑनलाइन सबमिशन करने के लिए, और आपकी ऑनलाइन सबमिशन की एप्लीकेशन को एज ए ड्राफ्ट रख सकते हो आप लास्ट डेट के सबमिशन होने तक। यदि लास्ट डेट आ गई है तो आपको सबमिट करनी पड़ेगी, जब तक आप एज ए ड्राफ्ट रख सकते हो ऑनलाइन सेव करके। और you can apply in various state, आप हर एक स्टेट में कई स्टेटों में एक साथ अप्लाई कर सकते हो on the same time, but fees burden have to bear for different applications. लेकिन इस फीस का जो बोझ है वो आपको झेलना पड़ेगा, यानी कि एक्स्ट्रा खर्च आपको झेलना पड़ेगा। प्रॉफिट मार्जिन जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी बात कर लेते हैं। Each cylinder leaves R S two forty four रुपये फॉर you. एक सिलेंडर पर आपको चौवालीस रुपये बचेंगे। यदि आप एक महीने में छः से आठ हज़ार सिलेंडर बेचते हैं तो आपको तीन से पाँच लाख रुपये का पर मंथ फ़ायदा होगा। और मोस्टली विंटर सेशन में ये जो बिजनेस है बहुत ही प्रॉफिटेबल होता है। User manual for applicants, online apply for LPG Vitrak chain, ये लिंक दिया है दोस्तों, यहाँ से आप इसको क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करोगे, लॉगिन करेंगे, सेलेक्ट द एडवर्टाइजमेंट होगा, चूज द लोकेशन होगा, fill application form, make payment होगा ऑनलाइन, ठीक है। इंपॉर्टेंट नोट की बात करूं तो please read out LPG Vitrak brochure for the filling application thoroughly and it is available in English version of the website. All essential formats are तो all also available in the brochure. अब मैं आपको इसका एक डिटेल परफॉर्मर दिखा देता हूँ। चलिए, ये है यूज़र मैनुअल LPG Vitrak. जैसा कि मैंने आपको बताया था, फर्स्ट स्टेप में रजिस्ट्रेशन होगा मेरे दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद सेकंड स्टेप में आप पोर्टल लॉगिन करेंगे। थर्ड स्टेप में एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे। उसके बाद में फोर्थ स्टेप में ऑनलाइन पेमेंट होगा और आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। स्क्रीनशॉट्स आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से आप जाएंगे। ये पहला स्क्रीनशॉट्स है, ये दूसरा स्क्रीनशॉट है, ये तीसरा स्क्रीनशॉट है, उसके बाद ये चौथा है, आप देख सकते हैं ये पांचवा है, छठवां है, उसके बाद ये सातवां है। ठीक है दोस्तों, और सातवें में आपने पे करना है, आठवें में आपने भर के और चेकआउट कर देना है, और उसके बाद में ऑनलाइन आपका जो है स्क्रीन नंबर, स्क्रीनशॉट नंबर नाइन पर पेमेंट हो जाएगा। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगा लास्ट हमारा eligibility certificate, procedure for online applied eligible certificate in the reservation and LPG distributors की बात अब कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके लिए ये वेबसाइट है, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। चलिए मैं आपको पूरा इसका प्रोसीजर दिखा देता हूँ। डीजीआर गाइडलाइंस हैं ये दोस्तों, for allotment of the eligible certificate for the allotment of the LPG dealership distributorship type of distributor advertise under the government personnel GP quota. ये देखिए इसके सेलिएंट फीचर्स की डीईएसडब्ल्यू की वेबसाइट पर केंद्रीय और राजकीय तथा सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयों के कर्मियों के लिए भारत सरकार ने रेगुलर LPG डिस्ट्रीब्यूटरशिप में आरक्षण का प्रावधान रखा है। दोस्तों इस रिजर्वेशन कोटे के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है। पहला है ईएसएम, दूसरा है विडो, तीसरा डिपेंडेंट। LPG dealership के लिए पात्र हैं जिनमें लड़ाई के दौरान शहीद या उनकी विधवा या उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव और लड़ाई और ड्यूटी पर डिसेबल्ड सैनिक, ऑन ड्यूटी किसी बीमारी के चलते डेथ हो गया हो, डेथ हो जाने पर due to attributable to causes हो, और पीस में disabled due to attributable to causes हैं। और my dear friends, all those are eligible for the LPG distributorship के लिए ये सभी आदमी क्या हैं, एलिजिबल हैं। इशू ऑफ एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट की बात कर लें दोस्तों, जब कोई तेल कंपनी किसी न्यूज़पेपर में यह एडवर्टाइज देती है कि आरक्षित जगहों पर परमानेंट या रेगुलर डीलरशिप फॉर LPG चाहिए, तब आरक्षण के पात्र सदस्य डीजीआर से अप्रोच करके योग्यता सर्टिफिकेट ले सकते हैं, जैसा कि आप पैरा नंबर थ्री में देख सकते हैं। पैरा नंबर थ्री में यही डिस्क्राइब्ड है। ठीक है दोस्तों, तथा सभी ज़रूरी दस्तावेज के साथ ऑयल कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों once you have completed all process, oil company will be shortlisted and get interview and then selection के बाद लेटर ऑफ इंटेंट इशू कर दिया जाता है। Document for issue of eligibility certificate की क्या प्रोसीजर है, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों as per the Given below list of documents आपको Z S V, R S V या नोटरी से अटेस्टेड करवाने होंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट जो आप सामने देख रहे हैं। इसके बाद DGR की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा तथा संबंधित दस्तावेज स्पीड पोस्ट से DGR को भेजकर अपना एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट ऑब्टेन कर सकते हैं। दोस्तों, डॉक्यूमेंट्स की जो रिक्वायरमेंट ESM और विडो एंड डिपेंडेंट्स के लिए अलग-अलग हो सकती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट हैं। इफ़ इन केस आप ESM हैं तो आपको ये, ये डॉक्यूमेंट चाहिए, और यदि आप इफ़ इन केस आप विडो हैं, डिपेंडेंट हैं तो आपको ये डॉक्यूमेंट, इसमें डेथ सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा हो जाता है दोस्तों, आप सब जानते हैं, और ये वाले डॉक्यूमेंट्स आपके चाहिए होते हैं। और इसके बाद अप्लाई कर देना है आपने, और डायरेक्ट स्पीड पोस्ट में आपको करना है अप्लाई करने के बाद डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है। तो इस तरह से आप DGR से अपना एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। तो फाइनली मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से आप एजेंसी ले सकते हैं। बहुत इजी है, बस आपके पास एक स्टोर, एक शॉप और 15 से 20 लाख रुपए आपके हाथ होने चाहिए और एजेंसी आप आराम से ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा बिजनेस है, प्रॉफिट वाला बिजनेस है, आप सबको ये करना चाहिए। तो that's all for in this video. Jai Hind. For any query you can comment me and come to my WhatsApp.